सफेज दाग, वाइप पैचेस और लिकुडर्मा एक ऐसी गंभीर समस्या हमारे देश में हो रही है कि लगभग लगभग दो से तीन प्रतिशत पूरे भारत में हो चुकी है और बहुत जादा ये बढ़ रही है हमारे भारत में दोस्तो इसको ठीक करना एक अलग बात है लेकिन इससे बचना ताकि किसी भी नए विक्ति करना ना हो उसके बारे में जानना भोजरी दोस्तो आज मैं ये जानकारी उन सभी लोगों के लिए लेके आया हूँ बहुत जबरजस्त है और खासकर सफेज दाग जब ठीक ना हो रह आपको इस उपाय को करना ही करना है आपको ब्लैक पेपर मतलब की काली मिर्च आपको लेना है मसालों में किचन में घर में आसानी से ये मिल जाती है काली मिर्च लेनी है आपको दो काली मिर्च लेनी है और आपको दो काली मिर्च इसका कैसे सेवन करना है और आपको चार नीम की कोपल पतियां लेनी है नीम की कोपल पतियों का मतलब है कि जो बिल्कुल जैसे पती खिलती है बिल्कुल नई पती बहुत ज़्यदा पुरानी प जिए जो बिल्कुल नइ पती अभी खिली होती है, दो तीन दिन की वो पती लीजिएगा, और जो ज़्यादा पुरानी पतिया होती होती हो, तो आली नहीं लेना है, चार पती वो लेनी है, और दो काली मिर्च लेना है, दोस्तो ये आपका एक दवाई बन गई, आपका इस से क्या होगा आप सोच नहीं सकते इनको आपको खाली पेट शुबे-शुबे आपको खा लेना है और खलका सा गुन गुन पानी पी लेना एक गिलास जैसे ही जैसे मालीजी आप मार नीम में उड़ते हैं वैसे ही आप खालीजी दो काली मिर्च और चार नीम की पत्तियां, इससे आपका सरीर पूरी तरह बूस्ट हो जाएगा और आपकी सरीर में ऐसी एनर्जी आएगी, सबसे पहली बात क्या होगी कि आपके सरीर में कभी भी बुखार, सर्दी, जुखां, ये समस्याएं नहीं होगी आपकी इम्मिनो सिस्टम बहुत मजबूत हो जाएगा, क्यों अगर आप इसका सेवन कम से कम आप तीन मेहने लगातर करना है, इससे आपके तच्चा का रंग वापस आने लग जाएगा दोस्तो इसके बड़ आपको परहज क्या करना है, इस चीज का बहुत ध्यान रखना है ये अरवेदिक चीज़े होते हैं तभी फायदा करेंगी, बहुत ज़्यादा दोसों गुना आपको सफेज चीनी या सफेज चीनी से बनी कोई भी चीज आपको नहीं लेनी है आपको कोई मिठाई नहीं खानी है, चाय नहीं पीनी है, बिल्कुल भी तो फिर आप सोच रहे होंगे कि मीठे सुगर की कमी हो जाएगी, तो आपको फलों के रूम में मीठे होते हैं, वो आप ले सकते हैं उससे आपके सरी में सुगर की कमी नहीं होती है पूरी हो जाती है और आप चाहे तो उसकी जगे पे गुण का सेवन कर सकते हैं वो भी कम मातरा में बहुत कम मातरा में लेकिन सफेज चीनी आपके लिए बॉडी के लिए बिल्कुल सोच लीजिए कि बहुत ज़्यादा पईयन है इससे आपकी बीमारी को ठीक करने में दोस्तो बहुत ज़्यादा नुक्षन पहुचाता है जैसे आपकी बीमारी ठीक करने की गती 200% है तो ये 5% कर देती है सफेज सूगर सफेज दी फाइंड सूगर ये होती है बहुत खतरना कुती आज कल तो चलन हो चुका है दोस्तो उसके बाद आपको सफेद नमक का शेवन भूल से भी नहीं करना है घरों में इसमें खुब मार्केट से पैकेट वला नमक आ जाता है उसमें बोला जाता है टीवी में प्रचार में आड में कि यह आयोडीन युक्त नमक है इसका सेवन करिए और बीमारियों से बचिए दोस्तो आज की डेट में कंपनिया क्या न करें इंसान को बिल्कुल अंत तक ले जाने के लिए बरबाद कर दिया इंसानों को प्रचार करके खुद कमाते हैं लेकिन लोगों की जिंदगी के साथ साथ खेलते हैं तो आपको सिर्फ सेंधा नमक लेना है मार्केट में जाये स्क्रीन पर आप देख रहे हैं सेंधा नमक कैसा होता है आप जाए मार्केट में वह आप से बूलिएगा कि हमें सेंधा नमक चाहिए इस नमक का शेवन कीजिए दोस्तों जो वह नमक होता है सफेद नमक जिसमें लोग डॉक्टर बलते हैं आयोडी ने वह दोस्तों एसीडिक होता है और सेंधा नमक अलकलाइन होता है इसमें 84 तरह क तत्तों पाए जाते हैं लेकिन आपको सेंधा नमक भी जिनको सफेद नमक बहुत कम मतरा मिलेना है ना के बराबर अगर जल्दी से जल्दी ठीक होना चाहते हैं इसके बाद आपको किसी भी तरह का नान्वेज मीट मचली अंडा बिलुकुल भी नहीं लेना है एक बार भी लेना है क्योंकि आइसा हमारे वीवर्स थे तीन मेने के अंदर उनकी बीमाटी पूरी तरह ठीक हो गई थी लेकिन उन्हेंने क्या किया फिर से अपने किसी मित्र के कहने पर लेना शुरू कर दिया उनके उनके मित्र ने बोला कि अब ठीक हो गए और आप खा सकते हैं उन्ह के बास आपको डोस्तोर रुफाइंड जो आड़ा होता है मैदा मैदे का सेवन आपको किसी भी रूम में नहीं करना है जोपी भाल दोकर आपको मल्टी ग्रेन मतलब तीन-चार अनाज आपस में मिक्स करके पिसा कर वो ही खाईए दोस्तों अगर ठीक होना चाहते हैं तब आप यह उपाय करिए अगर आप चाहते हैं कि बस डॉक्टर की दवाईयों के साथ हम चलते रहें ठीक होगा जब ठीक हो जाएगा तो 8-10 साल आप आपने देख रहे होगा कि इस बिमारी को इतना टाइम क्यों लग रहा है कि 8-10 साल हो गए लोग दवाई ही करा रहे है ठीक ही नहीं हो रहा है क्यों की लोग समझना ही नहीं चाहते है उनको लगता है कि डॉक्टर अच्छा नहीं मिल ला है डॉक्टर अपना काम दवाई देना है, पैसे कमाना है वो अपना कर रहा है, पैसे कमा रहा है लेकिन उसको आप ठीक होंगे या नहीं होंगे उससे कोई मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है अगर आप ठीक होना चाहते हैं तो आपको इस सीट को समझना होगा आप 3-4 आनाज मिला लेजिए जैसे चने की मतलब सबसे ज़्यादा उसमें उसके बाद उसमें आप जयों मिला लेजिए और फिर उसमें गेहों मिला लेजिए और भी एक-दो मिला सकते हैं उसको फिर आप पिसा लेजिए और बीना च्छाने मतलब उसको च्छानना नहीं है ऐसे उसकी रोटी का सेवन करिए आपको फैदा करेगी बहुत ज़दा आपकी पाचन क्रिया को दुरुस्त रखेगी तो आपको अगर जल्दी ठीक होना तो हमारी ये जो मैं नियम बता दिये न दोस्तो करोलों की बाते हैं अगर आप समझ गए तो अपने आपको तीन से आट महीने के अंदर ठीक करना चाहते हैं तो हमारे नब्बे सिट के सभी वीडियो एक बर आगर आप देख लेंगे तो आप खुद एक डॉक्टर बन जाएंगे दोस्तो ये सब मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है मेरे आसपास ऐसे लोग थे जिन लोगों को ऐसी समस्या थी इतना तकलीम में थे आप घर बैठे ठीक हो सकते हैं दोस्तो बिलकुल आसानी से अगर आप ठीक होना चाहते हैं आप चाहते हैं कि मैं आपका इलाज कर दूँ तो आप हमारे वाट्सअब नंबर पर मेंबर्शी ले सकते हैं दोस्तो यही मेंबर्शी दीक मैं चाहों तो फ्री में दे दूँ लेकिन फ्री में आप उस चीच की वैलू नहीं समझेंगे आप उसको सही से करेंगे नहीं आप एक दिन दो चार दिन या हफ्ते बर करेंगे क्योंकि आपको लगेगा यह तो फ्री है मैंने क्या दिया तो आप उसको सही से करेंगे नहीं और जब सही से करेंगे नहीं तो कोई रिजल नहीं आना दोस्तों अगर आप चाहते हैं क्योंकि इंडिया के अंदर पूरे भारत में हमारा ही एक ऐसा चैनल है जहां पर सिर्फ और सिर्फ विटी लिगो वाइट पैचेस लिकोडर्मा सफेदा की सबसे अधिक जानकारी दी जाती है और सबसे अधिक ज्यादा मेंबर हैं की डुब मैं आप लिए किसे का दुख्य दूर हो सके किसी की तक्लीफ दूर आर उसके मैं वारत मलत् हमारे संस्कृत को सब्यिटा को अठाजने के लिए नहीं करते हैं आप सब्सकाइब बताने वाला हूं जो लोग हमारे एक्सपर्ट के अंदर में बिल्कुल बेस्ट ट्रीट्मेंट चाहते हैं वो हमारे वाट्सप नमबर 76-51-87-89-16 इस पर आप मैसेज करिए प्लीज काल मत करिएगा मैसेज कीजिए मैं आपको रिपलाई दूँगा मैसेज का वाट्सप पे ही मैसेज करना है यह हमारा वाट्सप नमबर है और मैं आपको पूरा ट्रीट्मेंट जो हजारों रुपए का है हीलिंग है, डाइट प्लान है और 96 के सारे वीडियोज हैं बहुत सारी अफर्मेशन्स हैं जिससे आप घर बैठे आसानी से खुद को ठीक कर सकते हैं वो सारी चीजे और जो दवाईयां हजारों रुपए में बिक रही हैं वो मैं आपको बता दूएंगा आप आसानी से घर में इलाज कर सकते हैं थैंक्यू दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में